Welcome to Saravagi classes. प्रिय विद्यार्थियों, पूर्व में हमने मॉरल Education के बारे में पढ़ा, नैतिक शिक्षा, इसमें सेंटिमेंट, will and character, वो सब एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है। और उसमें जिसको हम नॉर्मल रूप में आज हम पढ़ना चाह रहे हैं Education Psychology में Habit And Education, आदत और शिक्षा। अब कभी तो यूं लगता है कि आदत इज आदत, आदत में हम क्या पढ़े हैं, ऐसा नहीं। जब हम बहुत बारीकी सोचते हैं कि जो हमारा बहुत से हम देखते हैं गणित हार्ड है, अंग्रेजी हार्ड है, जबकि मैं कहता हूं कि सबसे हार्ड हिंदी और संस्कृत है, क्योंकि जब जिसमें कभी पूर्णता किसी व्यक्ति को प्राप्त नहीं होती। इसमें तो हो सकती है, इसमें इसलिए हो सकती है कि जिसको नॉलेज होगी, विज्ञान है और आगे ही फिर जाती भी नहीं है और बिल्कुल मतलब जो है वो संजीदा हो जाता है। जब तक नहीं सीखता तो उसको बड़ा हार्ड लगता है। तो मेरा यहाँ अभिप्राय है कि आदत, जिसको अपन नॉर्मली क्या है भाई, आदत ही है, तो ठीक है, हमारी आदत में सुधार और गलती दो ही बातें, नहीं ऐसा नहीं। यहाँ में शिक्षा में आदत का, तो मैं आपको ब्रेन वॉश करने के लिए पहले एक बात बता दूं कि जैसे बालक थर्ड फोर्थ फिफ्थ के अंदर जो ग्रामर सीख जाता है, मतलब अपन जो कॉमन आते हैं वो तो अपन पढ़ेंगे, जो जानवर में भी होती है और इंसान में भी होती है, लेकिन विद्यालय में शिक्षक हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। और विशेष रूप से जो मेरा ऑब्जर्वेशन है कि थर्ड फोर्थ फिफ्थ में चाहे वो हिंदी ग्रामर हो, चाहे वो अंग्रेजी ग्रामर हो और चाहे वो संस्कृत व्याकरण हो, इन तीनों में प्रत्येक विद्यार्थी पूर्व में जन्मजात कोई पढ़ के नहीं आता, टीचर के माध्यम से उसे ज्ञान की प्राप्ति होती है और वहां वो जो गलतियां करता है और जो प्रॉपर गलती को टीचर सुधार करता है, यानी कि अपनी जो आदतें हैं बोलने की भाषा में अपनी, तो फिर वो जीवन भर रहेगा, चाहे वो कलेक्टर बन जाए लड़का, लेकिन उसको जो वो गमी जो है वो वहीं उसका प्रेजेंटेशन करेगी। तो इसका कहने वाला हमारी आदतों में सुधार शिक्षक के द्वारा क्यों, तो इसका मतलब हम शिक्षा में कैसे इसकी उपयोगिता, वो सब अपन स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे। तो टॉपिक है हमारा Habit And Education. व्यक्ति में दो प्रकार की प्रवृत्तियां पाई जाती है, जन्मजात जो रिलेटेड हमारे मूल प्रवृत्तियों से, मूल प्रवृत्ति जो आपको चौदह मूल प्रवृत्तियां पूर्व में मैं वीडियो में बता चुका हूं कि युयुत्सा, प्ला, पलायन, करुणा, दुख, सहानुभूति, तो ये सब जो हमारी जन्मजात प्रवृत्तियां जिन्हें हम इंस्टिंक्ट बोलते हैं वो तो हमारी होती है। और फिर जो हम अर्जित करते हैं, ज्ञान जो अर्जन करते हैं, ज्ञानार्जन जो करते हैं, तो अर्जित, तो उनका कि जो हमारी दो प्रकार की प्रवृत्ति रहती है, जन्मजात और अर्जित। अब आदत के लिए पहला तो आदत एक स्वचालित व्यवहार है, ऑटोमेटिक है। अब इसका उदाहरण के रूप में अपन अपन रोजमर्रा में उठते ही हम तो बिना इसके रह ही नहीं सकते, क्या करें। जैसे चाय के उदाहरण ले लो, उठते ही बैठती चाहिए, तो यानी कि हम तो बिना इसके रह नहीं सकते, क्या करें, आदत पड़ गई है। अब मनोवैज्ञानिकों ने इस आदत को परिभाषित किया। विलियम जेम्स महोदय ने कहा कि आदत प्राणी के पूर्वकृत व्यवहारों की पुनरावृत्ति है, रिपीटिशन है। आदत प्राणी के पूर्वकृत व्यवहारों की पुनरावृत्ति है। क्या मतलब? Habit is a tendency of an organism to behave the same way as it has behaved before. पूर्वकृत व्यवहारों की पुनरावृत्ति है। फिर हमारे दूसरे जो मनोवैज्ञानिक है मॉर्गन तथा गिलीलैंड, मॉर्गन एंड गिलीलैंड, तो उन्होंने कैसे आदत को परिभाषित किया कि व्यवहार के सब परिवर्तन जो अनुभव द्वारा अर्जित किए जाते हैं आदत कहलाते हैं। यानी कि हमारे व्यवहार में जो भी सब परिवर्तन हमें होते हैं अनुभव द्वारा अर्जित किए जाते हैं, आदत कहलाते हैं। वो क्या है? हैबिट है। फिर गैरेट महोदय ने, गैरेट मॉडर्न कहा कि आदत उस व्यवहार को दिया गया नाम है जो प्राय इतनी बार दोहराया जाता है कि स्वचालित हो जाता है, ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाता है, उतनी बार अपन उसको दोहरा चुके हैं। तो इन तीनों मनोवैज्ञानिकों ने आदत को परिभाषित किया। अब आगे बढ़ते हैं, आदत की विशेषताएं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ हैबिट्स। इसमें अलग-अलग पॉइंट पे सरलता और सुगमता। अब आप देखिए अपन टाइप सीखने के लिए जाते हैं, और पहले आज के 20 साल पहले तो टाइप का ही जमाना था, आज टाइप कम हो गया, कंप्यूटर उसकी जगह आ गया, लेकिन कंप्यूटर में भी वही कीबोर्ड है जिसको A S D F J semicolon, तो उसमें टिका हुआ है कि आप करत करते आपको याद आता है A S D F G semicolon L K J H. मैंने भी टाइप सीखी थी इसलिए आज याद है। तो कहना का मतलब ये हमारी आदत बन जाती है। और फिर आप देखिए आंख मीच के भी जो टाइप राइटर है वो cut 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 letter को टाइप कर दे, कंप्यूटर वाला भी बातें कर रहा है आपसे ऊपर, लेकिन वो ऊपर काम सही कर देगा। तो उसकी क्या बन गई? आदत बन गई। तो सरलता एवं सुगमता जैसे टाइप करना अभ्यास होने पर वो मतलब जो है सुगम हो जाता है। ठीक है। दूसरा रोचकता। रोचकता का मतलब रुचि, रुझान। अब आप देखिए 2% बालक या 5% बालक तो स्वतः ही जो नानी करते हैं और स्कूल जाने के लिए तैयार हो जाते हैं, मतलब उनमें प्रमस्तिष्क जीनियस है, बड़े गॉड गिफ्टेड हैं, तो वो जो ही बड़े होते हैं समझ आती है। या पहले जो पूर्वा अभ्यास उनको परिवार वाले माता पिता अंकल दादा दादी देते हैं कि इसको स्कूल जाना, तो उसके मन में एक मानसिकता बन जाती है कि बिल्कुल I am ready to for school.
लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो उसको फोबिया मानते हैं कि भाई स्कूल में कोई वहां उनको कैद कर लिया जाएगा, पकड़ लिया जाएगा, या उनके मन में ऐसे कोई भावना रहे तो वो स्कूल जाने से पहले ठिन आते हैं। फिर अपन क्या करते हैं, टॉफी देते हैं, फल फ्रूट है तो फल फ्रूट का बहाना, या वो चीज की मांग करता है तो उसको पूरी करके उसको बहला करके अपन उसको स्कूल तक छुड़ाते हैं। बहुत सी बार तो बच्चा स्कूल से बाहर आ जाता है, नाना जाऊंगा, दादा जाऊंगा, मम्मी जाऊंगा। अब क्योंकि उसकी अब जब आदत पड़ जाती है फिर धीरे धीरे वो स्कूल जाने में रुचि लेने लगता है। फिर तो वो खुद तैयार हो जाएगा, मम्मी मेरा टिफिन बना दो, पापा मुझे छोड़ के आ जाओ, पापा कहीं नहीं है तो अंकल भैया जो भी है। तो कहने का मतलब है रोचकता भी दूसरी विशेषता आदत की, जो आपको उदाहरण मैंने बताया। तीसरा एकरूपता। अब एकरूपता की आदत है, सभी संसार के प्राणी खाते तो सब खाने, जन्मजात भी जानते हैं अपन कि खाना भूख लगती है, क्योंकि भूख हमारा नेचुरल है। तो खाना पीना, चलना फिरना, बातचीत, लिखना पढ़ने में आदत पड़े, वो यूनिफॉर्म कॉमनली, मतलब अंतर तो होता है लेकिन एक कॉमन आदत है, तो उसमें कहा यूनिफॉर्मिटी। यथार्थता, रियलिटी या एक्यूरेसी जिसे अपन बोलते हैं, ज्यादा वर्ड है एक्यूरेसी। इसमें क्या होता है, कार्य ठीक ठीक अच्छे ढंग से किया जा सकता है। जब एक्यूरेसी की बात आती है तो मतलब हमें, क्योंकि उसके लिए हमारी आदत वो पड़ जाती है कि हम वास्तव में किसी काम को एक्यूरेट तरीके से करें, तो वो हमारी एक्यूरेसी का काम करती है। यथार्थता, तो यथार्थता में आदतों के कारण कार्य ठीक ठीक अच्छे ढंग से किया जाता है, उसमें किसी प्रकार की गलती नहीं। क्या ना आपने एक्यूरेट कर दिया, अपन बोल रहे हैं, बोलते होता है बिल्कुल एक्यूरेट हो गया काम, यानी यथार्थ वर्ड यूज होता है रियल में, मतलब यार रियलिज्म है ना। फिर होता है शीघ्रता। अब क्या होता है कि अपन शीघ्रता दिखाते हैं, कुछ आदतों के कारण, मतलब जो है आदत जन्य कार्यों को कहते हैं। किसको? आदत जन्य जो कार्य होते हैं उनको देर नहीं लगती, ऐसे कार्यों में अधिक सोच विचार नहीं करना पड़ता, इसलिए इसे शीघ्रता से कर जाते हैं। तरिक, अपन जैसे हाथ हटाना, अपने पता है कि गर्म चीज या टच हो गया तो अपन क्या करेंगे, वो हमारा शीघ्रता है, प्रॉम्प्टनेस, मस्तिष्क को संवेदना मिल जाती है। हमारा मस्तिष्क जो है मेरुरज्जु से जुड़ा है, तो हमारे मस्तिष्क को जब सूचना मिलती है कि ये चीज ये, तो शीघ्रता। ध्यान स्वातंत्र, ध्यान स्वातंत्र का मतलब जैसे अपन रेडियो खोल के सुनना, टीवी चैनल कर दिया। इंडिपेंडेंस ऑफ अटेंशन, स्वतंत्र रूप से, तो इसमें क्या उदाहरण बताया मैंने कि रेडियो खोल करके सुनना, स्वेटर बुनना, उसमें क्या होता है, आदत पड़ जाती है। इस महिलाएं जो है, माताएं बहनें स्वेटर बुनती रहती, बातें भी कर रही है, स्वेटर भी चल रहा है, क्योंकि उनकी हैबिट में आ गया कि कैसे हमें स्वेटर बुनते समय अपने सुइयों को काम में लेना है, वो उनकी नेचर में आ जाता है, क्योंकि प्रैक्टिस मेक मैन परफेक्ट। तो ये आदत की क्या है विशेषताएं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ हैबिट में आपको छह मैंने पॉइंट बताए, ये आपको ध्यान रखना है। अब आता है आदतों के प्रकार, type of habits, kind of habits. आदतों के प्रकार में बताया यांत्रिक आदतें, यानी कि जो हमें ऑटोमेटिक बताती है। आदतों के प्रकार, आदतों के प्रकार में आपको ऐसा लगे कि यांत्रिक प्रातःकाल जल्दी से तैयार होता है, हर आदमी जो है उठ जाता है और उठने के बाद तैयार हो जाता, तो वो यांत्रिक आदत कहलाती है। तो प्रातःकाल का मतलब जल्दी जल्दी अपन सहज ही तैयार हो जाते हैं। दूसरा, शारीरिक इच्छा पूर्ति, चाय पीने का होती है आदमी बैठ टी, बहुत को तो जो ज्यादा ही मतलब जो है अपन यूं कह सकते हैं कि आलसी रूप से है या अपनी फितरत है, तो बेड पे चाय उनके जाए तब उनको खड़े होने का मतलब एक जोश आता है, दिमाग में रहता है। जबकि ऐसा नहीं कि वो मरीज है, बुढ़ापे वाली बात नहीं है। यहाँ बहुत से लोगों की हैबिट्स में आ जाता है कि शारीरिक मतलब उन्होंने एक आदत डाली है कि जब चाय मिलेगी तभी अपन पलंग को छोड़ें, तो ये एक शारीरिक इच्छा पूर्ति वाली है। और भी इसमें आते हैं। फिर आता है जैसे हमारा भाषा संबंधी आदतें। अब भाषा संबंधी आदत, घरेलू भाषा को विद्यालय में बोलना त्रुटिपूर्ण होता है। घर में अपन मारवाड़ी में या जो अपनी परिवार की जो आदत होती है तो बड़ों से जो सीखता बालक वो उसको बोलता है, लेकिन शैक्षिक दृष्टि से वो त्रुटिपूर्ण होती है। वहां आपको हिंदी है तो हिंदी में शुद्ध हिंदी में बात करें, और जो अंग्रेजी के वर्ड्स तो अंग्रेजी के प्रोनाउंसिएशन अच्छे हो। तो ये भी है कि भाषा संबंधी। फिर चौथा स्नायु मंडल, जो हमारा स्नायु मंडल है उससे आदत में जैसे कोई नाखून चबा रहा है और, और ज्यादा जैसे यहाँ कहते ही और लगता है मुंह में अंगूठा चूसते रहना, जो बच्चों में होता है, लेकिन बहुत सी आदत पड़ जाती है तो वो बच्चे बहुत से मैंने देखा है गाँव में पांचवी छठी क्लास तक बच्चे जो है अंगूठे चूसने आते हैं। हालांकि आजकल उसमें सुधार हुआ है, पहले ये ज्यादा परिवेश था, लेकिन नाखून चबाना तो आप बड़ों को भी देख सकते हैं कि उनकी आदत पड़ गई तो नाखून को जाना, तो इस स्नायु मंडल संबंधी आते हैं। नैतिक भावना संबंधी आते हैं, जो मॉरल हमारी वैल्यू है उससे रिलेटेड है कि परोपकार की भावना, दूसरों के लिए अपन कोई भी काम करें वो नैतिक है, इसमें मतलब सत्याचरण, परोपकार की भावना आदि जो है आता है। फिर आता है आदत निर्माण के नियम।
मतलब हैबिट्स कैसे फॉर्मेशन होती है, है ना, rules of habit formation, William James ने मतलब आदत बनाने के ये चार प्रमुख नियम बताए हैं। पहला तो उन्होंने बताया संकल्प की दृढ़ता, जैसे मतलब प्रातःकाल रोज पढ़ना है, विद्यार्थी की आदत पड़ जाती है कि मुझे उठते ही पढ़ाई करनी। क्रियाशीलता, दृढ़ निश्चय पे कि मुझे ये काम करना, अटल हूं मैं अपने काम पे, मैं बिल्कुल विचलित नहीं होऊंगा। संलग्नता, संलग्नता का मतलब लगे रहना, आदत में शिथिलता नहीं आने देना। जो काम है मतलब वो कंटिन्यूटी के अंदर टाइम शेड्यूल के अनुसार जितने घंटे करना है उतना वो आदत में शिथिलता आने देगा। अभ्यास बार बार दोहराते रहना, तो ये आदत निर्माण, कोई चीज को अपन मतलब जैसे टाइप का उदाहरण बताया वहां आया उसके रिपीटिशन है कि आदत निर्माण के नियम। तो आदत निर्माण के ये चार नियम हमारे मनोवैज्ञानिकों ने बताए, जिनको हमें प्रैक्टिकली अपने को आत्मसात करना चाहिए। टॉपिक अपने आप में छोटा है, मैं खुद कह रहा हूं, लेकिन इसकी विशेषता अच्छी है कि यदि हमने इस पे गौर फरमाया तो जो हमारा प्रोफेशन है, बच्चों को हम पढ़ाएंगे, टीचिंग इज नोबल प्रोफेशन, और बच्चों की आदतों में सुधार क्या तो घर परिवार कर पाता है, और उससे हट करके वो विद्यालय में, क्योंकि विद्यालय में कंपटीशन समूह के साथ रहता है और बिल्कुल उस समय उसका फिजिकली और मेंटली वो विद्यालय में उपलब्ध है, उपस्थित है, तो निश्चित रूप से उसमें सुधार होगा। फिर आता है बुरी आदतों को तोड़ने की विधियां। अब आदत पड़ गई है, अब उसका कैसे शिक्षक उसमें थोड़ा बहुत सुधार लाए कि उन बच्चों की जो बुरी आदतें हैं वो मतलब जो है हल्की हल्की कम होती चली जाए। तो बुरी आदतों को तोड़ने की जो विधियां हैं उसमें पहली है आत्मनिर्देश विधि। आत्मा हमारी बुरी आदत तोड़ने के लिए मतलब ये विधि सर्वोत्तम है, क्योंकि अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस क्या ना, आपके जो मन चंगा तो कटौती में गंगा, आपकी आत्मा क्या कह रही है, बहुत से अपना आम बोल चाल बोले तो कहने मतलब आत्मनिर्देश अपनी, इसमें व्यक्ति स्वयं अपने आप को निर्देश देता है, अपन अपने आदेश निर्देश स्वयं बनाते हैं और मन में विचार करता है कि अमुक आदत बुरी है, शराब नहीं पीना है क्योंकि ये बुरी आदत, इसके परिणाम घातक हैं। तो ये आत्मनिर्देश जो होता है वो सर्वोत्तम बताया गया है, क्योंकि दूसरों की बात को तो हम फॉलो करें या नहीं करें, और वो भी हमें पकड़ करके उसके लिए बाध्य नहीं कर सकता है, और करेगा कितने दिन करेगा। लेकिन जो आत्मनिर्देश है वो आपके मन का राजा है। मन में आप अपने आप से बंधे हुए हों, क्योंकि मन ही हमारा चंचल होता है, मन को चंचल की उपाधि देंगे तो जिसमें उसमें अमुक आदत बुरी है और इससे उसका नुकसान होता है, तो ये बात उसके दिमाग में है, इसलिए मुझे ये आदत छोड़ देनी चाहिए। जैसे धूम्रपान करना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक, उसका उदाहरण क्या है सर्वोत्तम विधि वाले में, जैसे धूम्रपान करना हानिकारक है, है ना।
लिखा भी रहता है no smoking, smoking is dangerous for health, तो ये उस चीज पे, डिब्बे पे, एड पे, पॉकेट पे, तो ये मतलब उदाहरण हो गया। और आत्मनिर्देश विधि को कौन सी विधि माना गया? सर्वोत्तम विधि है। नियमों को तो जो अन्य विधि बात करेंगे उससे बढ़िया, क्योंकि क्वेश्चन जब आए कि भाई मतलब जब बुरी आदतों को तोड़ने की विधियों में सर्वोधिक चीज क्या है, तो अपने को आत्मनिर्देश सर्वोत्तम है। आत्मनिर्देश जो विधि है वो सर्वोत्तम है। दूसरा बताया गया इसमें कि संकल्प, क्या कहते हैं, बुरी आदतों को तोड़ने के लिए दृढ़ निश्चय करना, कुछ भी हो जाए मुझे आज मतलब जो है ये नहीं खाना है। अब वो संकल्प कर लिया, उसको विल पावर बन गई। जब विल पावर बन गई, विल हो गई, तो उसमें आप क्या है, बिल्कुल दृढ़ निश्चय, जैसे मतलब अपन कोई भी चीज को दृढ़ निश्चय करना, ये संकल्प के लिए होता है। उदाहरण, तो इसमें उदाहरण अपना आप में विल पावर अपना आप उदाहरण है। आदत का धीरे धीरे त्याग, अब कोई आदत पड़ तो गई तो अपन क्या करेंगे, उसको धीरे धीरे त्यागने का प्रयास। तो वो एक दिन जैसा चाय पांच पी रहे हैं तो कल आप चार पे आइए, तीन पे आ जाओ तो और अच्छा, फिर तीन पे आइए, फिर दो पे, फिर एक पे, पर ठीक है भाई दिन को मतलब जो है उठने के बाद चाय चाहिए, रात को सुबह उठते तो अपन दूध पीते हैं या जो भी जूस है कुछ भी है, तो ये आदत आपकी क्या होगी, सुधार हो जाएगी। तो इसका मतलब हुआ कि मतलब आदत का धीरे धीरे त्याग। चौथा स्थानापन विधि। स्थानापन का मतलब किस चीज को अपन कहते हैं ना स्थापन विभाग है, एस्टैब्लिश। बुरी आदत को दूर करने के लिए उसके अंत में कोई हानि रहित आदत को डालने का, क्या कहते हैं भाई, तंबाकू की मनमा है तो सौंफ चाप लो, सौंफ नहीं तो आप जो है आंवला, बहुत सौंफ को भी नहीं है भाई तो आंवला मतलब जो है ले मुंह में, तो विटामिन सी भी रहेगा और आंवले का बढ़। अब आप इसके लिए बुरी आदत को त्यागने का प्रयत्न करना, जिससे सिगरेट छोड़ने के लिए सुपारी खाना आरंभ कर दिया जाए, वही बात है जो मैं बता रहा हूं। तो सिगरेट को छोड़ने के लिए आप तलब आ रहा तो आप सुपारी खा लीजिए। तो ये स्थानापन विधि है, मतलब उसका सब्स्टिट्यूट हो गया। कहने का मतलब सब्स्टिट्यूट ढूंढिए, अपन कहते हैं सब्स्टिट्यूट ढूंढिए, तो ये स्थानापन विधि उस सब्स्टिट्यूट का काम करिए। वातावरण में परिवर्तन, अब दूषित वातावरण का बुरी आदतें पड़ तो जाती है, अतः बालक को अच्छे वातावरण में रखा जाए ताकि अपन कहते हैं इसका हॉस्टल चेंज कर दो, स्कूल चेंज कर दो, तो ये अपन थेरेपी जानते हैं। लेकिन इसको शिक्षा में आप जब टीचर रहते हैं, चाहे वो प्राइमरी में हो, चाहे मिडिल में हो, चाहे सेकेंडरी, चाहे और कॉलेज में, क्यों सभी टीचर टीचर होता है और स्टूडेंट स्टूडेंट, बस रूप परिवर्तन होता है कि कहीं अपन गार्डनर बन जाते हैं, कहीं अपन फ्रेंड बन जाते हैं और कहीं अपन बिल्कुल और थोड़ा प्रभाव रखते हैं। तो ये था हमारा मतलब जो है उसमें वातावरण में परिवर्तन। फिर आता है छठा, विरोधी आदतों को दृढ़ करना। अब जो विरोधी आदतें हैं उसको कैसे अपन दृढ़ कर पाए, तो इसमें आपको यह ध्यान रखना है कि विरोधी आदतों को दृढ़ करना।
दृढ़ का मतलब कठोर हो जाना। तो बुरी आदतों को दूर करने के लिए उसके प्रतिकूल अच्छी आदतें डालने का प्रयास प्रयत्न करना चाहिए। इस प्रकार नवीन आदतें पुरानी आदतों को प्रकट होने में अपने को मदद करेगी। तो ये हुआ विरोधी। फिर पुरस्कार एवं दंड जो अपन जगह जगह पढ़ते हैं, उसमें भी आदत को सुधार होती है। बोले इधर गलती नहीं सुधरेगी तो अपन और किसी को दंड के रूप में किसी को पुरस्कार है। बुरी आदतों को दूर करने के लिए दंड का प्रयोग भी किया जा सकता है और दंड के भय से बालक बुरे कार्य नहीं करता। इसी प्रकार पुरस्कार द्वारा भी बुरी आदतों का को समाप्त किया जा सकता है। तो पुरस्कार और दंड भी हमारी आदतों में सुधार के लिए। आठवां, मनोविश्लेषणवादियों के द्वारा, मनोविश्लेषणवादियों के अनुसार बुरी आदतों का संबंध अचेतन मन की भावना ग्रंथियों से होता है।